जिन्दगी को जीने का सबसे समझदार तरीका क्या है और सबसे बेवकूफों वाला तरीका क्या है जिन्दगी को जीने का अगर इसको दूसरे वे में बोलू तो इस दुनिया में सबसे समझदार इंसान कौन है और सबसे बेवकूफ कौन है 99.99% वैसे खचरों में आएंगे देवकूकों में आएंगे तो 0.01% है जो समझदारों में आ सकते हैं और वो चॉइस अभी है आप लोग के सामने विकास यूर इन स्कूल तो अभी ये चॉइस ले सकते हो एक बर उस कैटेगरी में आ गए तो वहाँ से वहाँ शिफ्ट होना is almost next to impossible जो बंदा ये मान लो कि अगर पूरी जिंदगी में खुश रहा तो क्या उसको ये नहीं कहींगे कि वो सबसे समझदार है ये उसको कहींगे सबसे समझदार जो बहुत बरा scientist है जिसने Nobel Prize जीता है या ये किया है वो किया है लेकिन अंदर से life frustrated है समझगे एक है दुनिया की नजर में वो successful हो गया लेकिन अंदर से जो पूरी life अगर आप देखोंगे मतलब जो अंदर से जो खुशी होनी चाहिए थी जो मस्ती होनी चाहिए थी life में कोई मजा नहीं है कोई kick नहीं है kick word आप use कर सकते हो लेकिन kicks तो आती जाती रहती है तो I'm not talking about that मैं ये कह सकता हूँ एक deep satisfaction नहीं है life में अभी आपके पास खुश होने के लिए क्या कोई बहुत बड़ा reason है या नहीं है है क्या reason है जिंदा हूँ ये छोटी बात नहीं है ये बाते जो समझ सकता है वो समझदार इंसान है जो नहीं समझ सकता है वो बेवकूफ वो खच्यार है वो भागेगा race में आप समझ गए न वो race में ही भागता रहेगा मरते दमता अब ये अब ये अब ये अब ये वो अपनी खुशी को पुस्पोन करता रहेगा खुश कभी नहीं होगा तो अब एक line में बोलूँ गा इसको बड़े ध्यान से सुनना अगर ये आपको समझ आई नहीं तो मज़ा आजाएगा इस एज में especially दिल से जो मैं चाहता हूँ ना मतलब जब आप लोग को देखता हूँ especially इस एज गुरूप में दिल से चाहता हूँ कि आप लोग इतने खुश रहो अपनी पूरी लाइफ में जिसकी कोई हद नहीं है मतलब मुझे भी जो खुशिया नहीं मिली है जिंदगी में because of whatever reasons वो सारी खुशिया आपको मिल जाए कभी भी आपकी जिंदगी में दुख का नामो निशान ना हो दुख हो तो ऊपर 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 नेवल पे हो सब ठीक है ऊपर ऊपर चलता रहा है अंदर से एक satisfaction बनी रहे है तो ध्यान से सुनना जो चीज में बोलने वाला हो इसको अपने अंदर तक जाने देना यही आज के session का ground है इसी के base पर हम आगे बढ़ेंगे कि जो हमारे पास में है उस तरफ हमारा घ्यान नहीं है उसकी हमारी life में कोई importance नहीं है सिर्फ जो नहीं है उसके पीछे हम भाग रहे है हो सकता है जो आप पाना चाहते हो जो आपको बहुत important लग रहा है वो कच्रा है उसके सामने जो अभी आपके पास में है लेकिन आप उसको देख करके खुश नहीं हो रहे तो जब कच्रा जो आपको बहुत important लग रहा है जब वो मिल जाएगा तो क्या खाख खुश हो गए बदबू आईगी उसमें से कच्रा में से तो बदबू ही आईगी ना तो जो flowers अभी हैं आपकी life में जब उससे खुश नहीं हो रहे खुश बू से खुश नहीं हो रहे तो बदबू से क्या खाख खुश हो गए तो हमें सिर्फ उसकी importance देखनी है जो अभी हमारे पास में है जैसे अभी आपके लिए सबसे ज़्यादा important क्या है अभी ऐसा क्या है वो तो आपको लगता है के career इसका ध्यान से समझे ना जो चीज मैं बोल रहा हूँ ऐसा तो आपके mind में feed कर दिया गया है अभी आपको ये लगता है कि आपके लिए सबसे important है आपका career मैं कहता हूँ बकवास सबसे important है पहले ये समझना कि actual में life में सबसे important क्या है चलो career में जो भी आप सोच रहे हो जिस भी हद तक सोच रहे हो उसका 100 गुना आपको मिल गया लिए कुछ ऐसा है जो अभी आपके पास में है वो चला गया आपके हाथ से क्या है ऐसा खुशी को भी छोड़ दो यहां पर जान लेवा बिमारी लग सकती है नहीं लग सकती है लग सकती है अगर वो लग जाए और दूसरी तरफ से आपको career में पैसे में पता नहीं क्या क्या मिल जाए उसकी क्या importance है कुछ भी नहीं है तो सबसे important क्या है आपके लिए मरते दम तक क्या यह कभी भी importance इसकी change होने वाली है मरते दम तक तो जो भी आप career चूज करने वाले हो उसका आपकी health से क्या connection है कभी सोचते हैं ऐसा नहीं सोचते क्यों नहीं सोचते क्यों को पता ही नहीं है हमारे लिए सबसे important क्या है आप आज जिस age group में हो जो भी आप कह रहे हो मेरे लिए सबसे important है मेरा career जिस career की height पे आप पहुचना चाहते है उस height पे जो बंदा बैठा हुआ है मानलो उसकी age है 45-50 साल एक company का CEO बन गया है उससे उपर आप क्या बनोगे समझे न CEO के उपर आप कहा जाओगे जी chairman मन जाओगे चलो ठीक है anyhow तो आप समझ पारे हो मैं क्या कह रहा हूँ अगर उस बंदे को यह option दिया जाए कि तेरे पास जो है वो मिला इनको यानि कि आप जो यहाँ पर बैठे हो आपको और आपके पास जो है वो मिला उनको क्या लगता है वो accept करेंगे इस deal को या नहीं करेंगे समझदार होंगे तो कर लेंगे और अगर आप बेवकूफ होगे तो आप इस deal को accept कर लोगे समझ गहे हैं आप महामूर्क होगे तो आप कहोगे हाँ ठीक है मैं एक्सेट कर लेता हूँ यानि कि क्या मेरी अभी एज है मानलो 15 साल 16 साल मेरी एज हो जाएगी 40 साल और मेरे को वो सब कुछ मिल जाएगा बस हेल्थ नहीं होगी ऐसे लोग जिनको आप बहुत सक्सेस्फिल बोलते हो उनक भी उडी इसकी गोलिया खार्या हीए गर रहे वह गर्रह ने क्या पड़ा है चाहिए तो भूरी लाइफ इसके आसपास में तब मेरी बात आपको समझ आएगी लेकिन अगर आज समझ आगी तो क्या होगा इस health को आप maintain कर जाओगे अपने decisions को इस तरीके से choose करोगे कि मेरे इस career का health से क्या connection है दूसरा relationships ये अभी हो सकते आपको समझ नाएं क्योंकि अभी क्या है कि हम relationships की negative side को देखते हैं लेकिन अगर कल आपके parent में से किसी एक की पगवान ना करे अगर death हो जाए तब आपको उनकी importance समझ आएगी कि वो क्या थे मेरे लिए यह बात सच कह रहा हूं जूट कह रहा हूं अब मांग नहीं रहे हो कि मुझे अच्छी हेल्थ चाहिए अभी आपके पास में है है अगर आप यह प्रियर आपके अंदर चलती रहें तो कितनी अच्छी प्रेयर है कि थांग गॉड्ड हो मेरे पास में अच्छी हेल्थ है I'm thankful for it thank you so much आपने मुझे इतनी अच्छी हेल्थ इया है ऐसे ही जो हेल्थ में अभी मैंने लगाया इसी को आप लगा दो पेरेंट्स में यह नहीं कि है बगवान वैसे तो मेरे पेरेंट्स बड़े अच्छे हैं लेकि मेरे पापा है नों को गुस्वान थोड़ा सब कम हो जाए तो मेरी लहीं बहुत बढ़िया हो जाएगी कि क्या मांग रहे हो इससे क्या होगा उनका जो नेचर है वो तो वैसे ही रहने वाला ह तो आप कभी खुश हो नहीं सकते हैं उनकी अंदर को इनको पॉजिव कॉलिटी तो होगी कुछ तो अच्छा होगा आपके फादर में आपकी मदर में ऐसा नहीं हो सकता कुछ भी अच्छा ना हो तो उनकी उस अच्छाई को याद करके इस थैंक्फुल तो गॉड और तो तो अगर ऐसे आपके अंदर चलता चला जाए एंडों मेक टो रूटीन क्योंकि जब भी कोई चीज रूटीन मन जाते तो बोरिंग हो जाती है जैसे सुबह सुबह आपके घरवाले बोलते हो यह प्रेयर करने के लिए तो वह तो फिर इतनी जल्दी हो जाते कि समझ ही नहा है वो अगर आप समझ जाओ तो अनिसली बोल रहा हूं आप से जादा समझदार इंसान इस पूरी दुनिया में कोई नहीं है और अगर इसको ना समझ पाओ आपस वड़ा बेवकुफ कोई नहीं है क्यों विकॉज इस आपके पास में है अगर आप उससे खुश नहीं हो तो अभी डिग्री नहीं है तो अभी ध्यान सारा डिग्री की तरफ है डिग्री मिल जाएगी उसके बाद में नौकरी नहीं है तो ध्यान सारा नौकरी की तरफ है नौकरी मिल जाएगी तो कंपनी में पॉलिटिक्स है प्रॉब्लम्स हैं तो सारा ध्यान उसकी तरफ है एक तर अप्नी बोडी गो टच करो, देखो, अपनी बोडी को टच करके फिर इसको बोलो थैंक यू फोर बिग डया likes ङगर अपको साथ ना देना उखाड़ो भिर आपका उखार शकते कूछ नहीं कर सकते। इसे इंक इसे इंपोरोंटेंट है ए बॉली थैंक्व भूझे पॉर बींचने इक इने हांकों के बारव में थैंक्यू आ कानों के बारे में, thank you for being there. कि thank you, thank you नहें, एक मन्तर की तरह चलना चाहिए. जिसने मन्तर होता है. ये असली मन्तर है. Thank you for everything. This is the height of peacefulness. So thank you for being there. जब माइन हमारा बीर्कुल peaceful होजाता है, तो चैसा लगता है? अच्छा लगता है? इसको खुशी बोलते हैं खुशी समझा गई क्या होती है ये खुशी है